Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आप किस तरह से area of circle मालूम कर सकते हैं C++ programming में। तो चलिए फ्रेंड्स, प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपने लिखना है हैश टैग इंक्लूड आई स्ट्रीम और उसके बाद एक और लाइब्रेरी इंक्लूड करनी है, हैश टैग इंक्लूड और सी math डॉ, यहाँ पे हम लिखेंगे सी math, ठीक है। तो ये लाइब्रेरी आपने यूज़ करनी है और उसके बाद आपने यूज़ करना है using name space S T D, ये आपने लाजमी लिखना है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं using name space S T D, ये स्टैंडर्ड फॉर्म होता है। और उसके बाद यहाँ पे हमने मेन फंक्शन स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे हमने मेन फंक्शन स्टार्ट किया और ब्रैकेट्स और उसके बाद करली ब्रैकेट्स, और जिसमें हमने यहाँ पे फ्लोटिंग पॉइंट में हमने वेरिएबल उठाए हैं, एक area और उसके बाद दूसरा है रेडियस और पाई, ये हमने तीन वेरिएबल उठाने हैं। तो यहाँ पे हम पाई लिखते थे। तो ये हमारे पास तीन वेरिएबल हैं जो कि हमने डिक्लेयर किए हैं। और उसके बाद अब हम यहाँ पे सी आउट करवाते हैं। C out double less than double quote के अंदर हम लिखते हैं एंटर रेडियस। यहाँ पे हमसे इनपुट में मांगेगा एंटर रेडियस, ठीक है। रेडियस हमने इनपुट में देना पड़ेगा जो कि हमें कहीं मिला हुआ होगा, और ये सी इन यानी सेव होगा जाके रेडियस में, ठीक है। तो जो कि हमने पहले ही वेरिएबल उठाए उसमें जाके ये सेव होगा। और उसके बाद यहाँ पे हम लिखेंगे पाई का जो फार्मूला था वो, और उस, उससे पहले हम पाई को यहाँ पे डिक्लेयर करेंगे, ठीक है। पाई की जो कांस्टेंट वैल्यू है वो थ्री पॉइंट फोर्टीन है, तो पाई की वैल्यू हमने दी। और उसके बाद area का जो फार्मूला है पाई इंटू रेडियस का स्क्वायर, तो वो हम यहाँ पे इसे डिक्लेयर कर इनिशियलाइज कर देते हैं। तो पाई इंटू रेडियस का स्क्वायर यानी रेडियस को दो बार आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये यहाँ पे रेडियस का हमें स्क्वायर मिलेगा। तो रेडियस इंटू रेडियस, रेडियस का स्क्वायर। और उसके बाद यहाँ पे हमें सी आउट करवाएगा, C out double less than double quote के अंदर हमें शो करेगा area of circle. यहाँ पे हम लिखेंगे the area of circle is, और उसके बाद यहाँ हमें area शो करेगा। तो यहाँ पे डबल लेस देन देके area हम लिखेंगे ए आर ई ए, ठीक है, area. और उसके बाद लास्ट में आपने देना है रिटर्न ज़ीरो, तो यहाँ पे आपने रिटर्न ज़ीरो देना है और सेमीकोलन कर देना है क्लोज। और उसके बाद करना है सेव, किसी भी नाम से आपने यहाँ पे सेव करना है। सपोज मैंने यहाँ पे किया, तो यहाँ पे मैं कोई भी नाम दे देता हूँ, ठीक है, सेव किया। और उसके बाद आपने कर देना है कंपाइल। जैसे आप कंपाइल करते हैं तो ज़ीरो एरर्स हैं और रन हो चुका है। तो रेडियस हमसे मांग रहा है, तो रेडियस हमने टेन दिया, तो हमें यहाँ पे शो करा है area of circle is three hundred fourteen. इसी तरीके से हमने एक और दिया ट्वेंटी रेडियस, जिसका हमें शो करा है area of circle is twelve hundred fifty six. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही, मज़ीद मिलेंगे अगले वीडियोस में। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही वीडियोस के लिए।